यहाँ पे जो मेरी रिपोर्ट्स है, ये मेरी पुरानी वाली रिपोर्ट्स है। यहाँ ऊपर आप देख सकते हैं इसके अंदर कितने एम ई लिखा हुआ है और कितना मेरा था वो भी यहाँ लिखा हुआ है। और ये है मेरी सेकंड वाली जो अभी मैंने रिसेंटली।
तो आज फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ पथरी के बारे में बात करूंगी। पथरी जो कि मेरे खुद की हुई है और वो कटी भी है, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों से मैंने सुना था, ख़ास तौर पे ये चीज़ें मैंने डॉक्टर से भी सुनी थी जो उन्होंने मुझे बोला था पित्त की थैली में से पथरी नहीं कट सकती है। तो एक भैया थे जिनके थ्रू मुझे पता चला था कि उन्होंने भी दवाई ली थी, उनके पित्त की थैली में ही पथरी थी, पर उन्होंने जहाँ से दवाई ली, देसी दवाई ली थी और उस दवाई से उनकी आराम पड़ा था। तो फिर मैंने कहा ऑपरेशन तो लास्ट चांस है, हस्बैंड ने ये चीज़ें बोली ऑपरेशन लास्ट चांस है, तो हम दवाई लेके देखते हैं। तो मैंने दवाई ली, मेरी दवाई लेने के बाद आ, आ, कम से कम मुझे दो महीने हुए होंगे, तीन महीने का कोर्स होता है, दो महीने का आ, दो महीने हुए मुझे कंटिन्यू दवाई लेते हुए। तो जब मैंने वो दवाई ली तो उस दवाई के बाद जैसे हम टॉयलेट गए तो वहाँ पे मुझे ऐसा फील आया कि मतलब कुछ तो चीज़ निकली है। तो फिर मैंने ये चीज़ें अपने हस्बैंड को बताई, फिर मेरे हस्बैंड ने उस चीज़ को पकड़ के रखा, ऐसा नहीं कि उसको भूल गए, उस चीज़ को याद रखा। फिर भी मेरी एक महीने की दवाई थी वो भी मैंने कंप्लीट की अपनी, क्योंकि कोर्स मैंने अपना पूरा कंप्लीट किया था। उस कोर्स को कंप्लीट करने के मुझे फ़ायदा क्या हुआ पता है, छः एम बी छः एम बी की मेरी जो पथरी है वो निकल चुकी थी। अब तो सिर्फ चार एम बी ही रह गई है, तो मुझे फिर से ही अपना ट्रीटमेंट चालू करना होगा। और पित्त की थैली में अगर पथरी होती है तो आपके लीवर पे भी सूजन आती है, गुर्दे पे भी सूजन आती है। तो ये सब चीज़ें पित्त की थैली से ही इफ़ेक्ट पड़ता है आपकी बॉडी पे। और हल्का हल्का सांस लेने में भी पेन होता है, कुछ समझ में आता है, कुछ नहीं आता है, मतलब कुछ खा तो सकते ही नहीं हो। और रही बात ऑपरेशन की, ऑपरेशन करा लेना काफ़ी लोगों को लगता है कि सही है और काफ़ी लोगों को लगता है कि सही नहीं है। तो देखो ऑपरेशन तो एक लास्ट चांस होता है, हम कभी भी करा सकते हैं जब हमें ज़्यादा पेन नज़र आता है या डॉक्टर की सलाह से हम ऑपरेशन ईज़िली करवा सकते हैं। पर मेरा मुझे जो फ़ायदा हुआ मैं वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपको लगता है ऑपरेशन कराना है तो आप कराइए, वरना मुझे जो चीज़ मुझे जिससे से बेनिफिट हुआ एज ए एक यूट्यूबर की मैं एक अपनी जो बात मेरे साथ होती है, मैंने अपने अच्छी बुरी हर टाइम को आप लोगों के साथ शेयर किया है। तो यहाँ पर मैं और हस्बैंड थे और इस टाइम मुझे इतना हाँ मैं इस टाइम कसम कसमें थी क्योंकि मुझे रिपोर्ट्स भी लेनी थी अपनी, जो हमने कल टेस्ट वेस्ट सारे कराए थे, जिसमें मेरा ब्लड टेस्ट हुआ था और बॉडी टेस्ट भी हस्बैंड ने कराया था, जिसकी वजह से मुझे इनको ये चीज़ें थी कि पहले हम पूरा चेकअप कराते हैं, फिर जो डिसीज़न निकलेगा फिर उसके बाद देखते हैं। अभी जब निशा जी मेरे पास आए थे तो उस टाइम आपने देखा था मेरी कंडीशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ख़राब थी। तो उसके लिए भी फिर हस्बैंड ने कहा कि नहीं चलो हम पहले पूरा चेकअप कराते हैं। और जो हमने पूरा चेकअप कराया उस टाइम के रिपोर्ट के हिसाब से जो मैंने कंटिन्यू दवाई ली है, जब निशा जी आए थे उसके बाद से अब तक मैंने अपनी जो दवाई है वो कंटिन्यू ली है, उससे मेरी अब रिपोर्ट्स हैं जो सारी नेगेटिव आई हैं। ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात हुई।
और सच में दिल से दुआ करती हूँ आप सबका, thank you करती हूँ आप सबका कि आप सबने मेरे लिए दुआ की थी। मैं भी माता रानी से प्रार्थना करती हूँ, जिस जिसने मेरे लिए प्रार्थना की, दुआ की, माता रानी उसके घर में खूब खुशियाँ दे, धन धान्य दे, भंडारे भरे रखे उसके। और सच्चे मन से मैं आप सबको ब्लेसिंग देती हूँ कि आप अपने अपने काम में सफल हों और आपको कामयाबी मिले। तो यहाँ पर मैं आई थी अल्ट्रासाउंड के लिए, तो यहाँ पर अल्ट्रासाउंड मेरा आ, मतलब जो यहाँ पे भीड़ बहुत ज़्यादा थी और यहाँ डॉक्टर्स को भी मुझे आगे दिखाना था क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं था कि मैं यहाँ पर भी रुक सकूँ। तो फिर थोड़ा बहुत देखा, जैसे बात बात की, तो फिर उसके बाद सारी जो हमारी चीज़ें थी वो सारी सॉर्ट आउट हुई। डॉक्टर से मिले, कंसल्ट किया, डॉक्टर ने सारी चीज़ें जो रिपोर्ट्स थी वो बता दी कि आपकी रिपोर्ट सारी नेगेटिव हैं, तो उस चीज़ का कुछ नहीं था। तो फिर अब मेरे को था कि मेरी जो पथरी वाली रिपोर्ट्स है उसका क्या आएगा, वो तो तभी होगा जब मैं अल्ट्रासाउंड करा लूँगी। तो यहाँ पर हम लोग बैठे हुए थे और फिर इसके बाद हस्बैंड आए और मैं बिल्कुल एकांत में, क्योंकि मुझे भीड़ से बहुत ज़्यादा एलर्जी है इसलिए मैं साइड में बैठी रहती हूँ। तो आगे यहाँ पे मैं आपको अपनी पुरानी वाली रिपोर्ट दिखा रही हूँ। इसमें आप देख सकते हैं 19.1 सेंटीमीटर मेरी पित्त की थैली का साइज़ था और आ, मेरी पथरी का साइज़ था 10.8। ठीक है, अब मैं आपको न्यू वाली दिखाने वाली हूँ जो मैंने अभी रिसेंटली कराई है, जिसमें मुझे पता चला है कि मेरी पथरी कितनी ज़्यादा कम हुई है। तो ये है मेरा अल्ट्रासाउंड जहाँ पे मुझे ये अल्ट्रासाउंड कराया गया था। तो यहीं पे मैं आगे आपको रिपोर्ट दिखा रही हूँ जो कि मेरी ये थी। अब मेरी जो पित्त की थैली का साइज़ है टेन पॉइंट तेरह मेरी पित्त की थैली का साइज़ है और चार एम एम मेरी पथरी रह गई है।
रिपोर्ट मेरी आई है वो, तो इसमें आप देख सकते हैं और यहाँ नीचे मेंशन किया हुआ है फोर एम एम। तो ये सारी चीज़ें जो हुई हैं मेरे साथ जेन्युइन, वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए। बाकी की रिपोर्ट सारी नेगेटिव आई हैं तो मैंने सोचा वो दिखाना ज़रूरी नहीं समझती हूँ। और बस आप सबकी दुआएं हैं जो मुझे लगी और मेरी जो बीमारी है वो कटी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका मेरे लिए दुआ करने के लिए। बस इसी तरीके से दुआ करते रहिए, जो हो अच्छा हो और इस बीमारी से मेरे को जल्द से जल्द निजात मिल जाए। अब तो बहुत कम रह गई है, पर फिर भी जो कंटिन्यू दवाई चलेंगी वो तो चलेंगी और जस्ट ये भी ख़त्म हो जाए तो बहुत अच्छा है। ऑपरेशन से अगर इस तरीके से चली जाती है तो ये मेरे लिए बहुत अच्छा हुआ। और वैसे काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि पित्त की थैली से नहीं जाती है तो फिर ये चीज़ें हैं। जब मेरे साथ हुआ तब मुझे पता चला, वरना मेरा तो यही डिसीज़न था कि अगर अब कुछ नहीं होगा तो मुझे ऑपरेशन ही कराना पड़ेगा, क्योंकि इसके चलते मैं बहुत ज़्यादा परेशान भी थी। तो यही सब चीज़ें थी मेरे साथ और मैंने वो आपको आपके साथ शेयर भी कर दिया है। टाइम हो रहा है पौने छः का। और तो नहीं बाहर कोई? एक एक ले लोगे दोनों?
कब तक आओ दशहरा तक?
कब तक आओगे तुम?
कर दे।